टी पॉइंट पे जो घर होते हैं उन्हें रोड हिट करती है। इस वजह से उन घरों का वातावरण थोड़ा सा डिसबैलेंस हो जाता है। देखा जाए तो इसके जो मापदंड हैं वो फाइव एलिमेंट्स के ऊपर आधारित है। जैसे हम जानते हैं कि हमारा घर 360 रोटेशन में ग्रिड होता है। 360 डिग्री में ग्रिड करने के बाद पांच एलिमेंट थ्योरी भी इस पे एप्लीकेबल होती है। फाइव एलिमेंट्स आप जानते होंगे, fire, water, air, earth and space. उसी तरीके से जिस एलिमेंट के ऊपर रोड हिट कर रही है वही डिसबैलेंस होता है उन घरों का। मैं पहले आपको एलिमेंट और उनके वर्किंग पैटर्न के बारे में समझा देता हूं। वाटर एलिमेंट का काम होता है नए अवसरों को जनरेट करना, इसके अलावा फ्लो बना के रखना और व्यापार में निरंतर सफलता देना। वैसे ही एयर एलिमेंट का काम है किसी भी काम को करने की शक्ति प्रदान करना, नए कामों को समय पे कर पाना, और फायर एलिमेंट का काम है धन अर्जित करना, और अर्थ एलिमेंट का काम है स्टेबिलिटी देना, और स्पेस एलिमेंट का काम है प्रॉफिट एंड गेन्स को बढ़ाना। ये पांच एलिमेंट्स फिक्स हैं और इनकी कुछ डायरेक्शंस हैं। जब किसी घर को इन एलिमेंट्स की डायरेक्शन में कोई रोड हिट करती है तो ये डिसबैलेंस हो जाते हैं, क्योंकि क्या होता है, एक फोर्स और प्रेशर के द्वारा रोड या चलता हुआ वाहन उस पे एक ऊर्जा क्रिएट करता है और वो जिस एलिमेंट पे आ रहा होता है उस एलिमेंट की ऊर्जा को बढ़ा देता है। देखा जाए तो ये एक पॉजिटिव नोट है। किसी भी एलिमेंट की ऊर्जा जब भी हम बढ़ाते हैं तो उस एलिमेंट की ऊर्जा के वजह से जो हमें बेनिफिट्स होते हैं वो बेनिफिट्स एकाएक बढ़ जाते हैं। पर क्योंकि ये टी पॉइंट्स पे घरों की बात चल रही है तो टी पॉइंट्स पे आने वाले जो घर होते हैं जिन्हें रोड हिट करती है, वहां लगातार अगर इस तरीके के हिट्स आते रहेंगे तो उनकी वो सोच जो एलिमेंट से कनेक्ट करती है वो ज्यादा ही बढ़ जाती है। एक उदाहरण के लिए, अगर नॉर्थ डायरेक्शन से हमें नई अपॉर्चुनिटीज आती हैं तो नई अपॉर्चुनिटीज बढ़ने के वजह से व्यक्ति ये सोचता है कि वो केवल बड़ी अपॉर्चुनिटीज पे ही काम करेगा, छोटी अपॉर्चुनिटीज को कई बार वो अपनी लाइफ से निकाल देता है। सोचने के लिए ये अच्छी बात है, पर प्रैक्टिकल एनवायरनमेंट में छोटी या बड़ी किसी भी अपॉर्चुनिटी को अगर हम अपनाते हैं तो सफलता जल्द हासिल होती है। और अगर हम चुनाव करने लग जाएंगे अपॉर्चुनिटीज के बीच में ये छोटी है, ये बड़ी है, तो सफलता में ये बाधक बन जाती है। वैसे ही साउथ ईस्ट डायरेक्शन का काम धन अर्जित कराने का है, तो व्यक्ति बड़े धन की लालच में छोटे कामों को या छोटी राशियां जिन कामों से मिलने वाली होती हैं उन्हें नकारने लग जाता है। वैसे ही वेस्ट डायरेक्शन का काम प्रॉफिट एंड गेन्स को बढ़ाना है, और अगर वेस्ट डायरेक्शन में या कहें स्पेस एलिमेंट पे रोड हिट कर रही होगी तो व्यक्ति ज़्यादा बड़े मुनाफे के लालच में छोटे मुनाफे वाले कामों को छोड़ने लग जाएगा। इसी तरीके से साउथ वेस्ट हमारे स्किल को, हमारी स्टेबिलिटी को गवर्न करता है। अगर साउथ वेस्ट के डायरेक्शन में कोई रोड हिट कर रही है तो हमारी स्टेबिलिटी, हमारे कहे गए शब्दों को लोग कॉन्क्रीट नहीं मानेंगे, क्योंकि वो व्यक्ति बढ़ा चढ़ा के अपनी बातें करने लग जाता है। अब ये मानवीय दिमाग है, ये अपने आप कुछ चीज़ों का आभास कर लेता है। देखा जाए तो बहुत सरल है, इन डायरेक्शंस पे आने वाली रोड हिट्स की एनर्जीज को हम बैलेंस कर सकते हैं। अगर वेस्ट डायरेक्शन में कोई रोड हिट आ रहा है तो आप उसके आगे का एलिमेंट, जो कि वाटर एलिमेंट है, उसका उपयोग करके उस हिट को नलीफाई कर सकते हैं। जैसे एक वाटर फाउंटेन लगा दिया, घर के बाहर कोई नीला कलर करा दिया, या फिर कोई जल पिलाने का एक छोटा सा मशीन भी लगा दी, तो भी हम इस इफेक्ट को नलीफाई कर सकते हैं। वैसे ही ईस्ट डायरेक्शन में आने वाली अगर कोई रोड हिट है तो फायर, अग्नि तत्व, ट्रायंगल का उपयोग, घर के बाहर एक ट्रायंगल जैसा कोई आकृति लगा दिया, कुछ रेड कलर के ब्रिक वर्क करा के उसे नलीफाई किया जा सकता है। वैसे ही अगर नॉर्थ डायरेक्शन में कोई रोड हिट आ रहा है तो प्लांट्स का उपयोग, ग्रीन कलर का उपयोग किया जा सकता है। वैसे ही अगर साउथ ईस्ट डायरेक्शन में कोई रोड हिट आ रहा है तो येलो कलर का उपयोग, कुछ पहाड़ जैसी आकृति बनाकर घर के बाहर, या कुछ क्यूबिकल्स स्क्वायर शेप के आर्टिकल्स रख के उसे नलीफाई किया जा सकता है। वैसे ही साउथ वेस्ट डायरेक्शन में अगर कोई रोड हिट आ रहा है तो स्पेस एलिमेंट का, राउंड शेप का या वाइट कलर का उपयोग किया जा सकता है। तो इसी तरीके से हम रोड हिट्स को बैलेंस कर सकते हैं बिना किसी तोड़फोड़ के। पर ध्यान रखें, अगर आपको कोई प्रॉपर्टी मिल रही है तो रोड हिट वाली प्रॉपर्टी का चुनाव ना करें। इसी तरीके के कुछ और लेक्चर्स अगर आप सीखना चाहते हैं तो हमारा कोर्स जो कि मार्च में हो रहा है आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये online course है, कहने को ये सात दिनों का कोर्स होता है, पर चलता करीब करीब एक महीना है। सात दिन कहने के लिए सेवन चैप्टर्स हैं, उन्हीं चैप्टर्स के कुछ।